तो लोग दोस्तों स्वायत मेरे चला के मैं सुलूसे मेरे बते में चला को सब्सक्राइब नहीं कि आपके आपके लाइक और कॉमेंट से में मोटिवेशन मिलता है तो यह डॉक्टर केसिस ना सेवन कलास का यह पुर्णांग का वन का सी है जिसमें पिछले पार्ट में कुछ क दिगरी ऊपर तपमान था ठीक है या आधी रात तक अर्थात आधी रात मतलब की बारा वजे रात तक ठीक है दो डिगरी सेलस्यास प्रहती घंटा की दर से कम होता है दो डिगरी सेलस्यास एक घंटा में कम होता है आधी रात तक तो किस समय तपमान सुन से सुन से आठ डि तो आधी रात तक तपमान क्या होगा मतलब की 12 गंटा में तपमान क्या हो जागा यहां से 12 बज़े दो पहर से आधी रात मतलब की 12 बज़े रात तक तो 12 गंटा हुआ ठीक है ना 12 गंटा ही होगा तो 12 गंटा में एक घंटा में दो डिगरी सेलसेस घटता है तो 12 गंटा में आपका बारह दुनी 24 डिज़िकरी सेल्सेल्स घटेगा ठीक है तो दस डिटेगरी सेल्स Bye ठीक है और चोविस यानि 24 डिभी सेल्सेल्स घटेगा तो ken चोप आयेगा तो दस माइनस की जेगा यह बलती यहाँ पर माइनस 14 डिगरी आएगा नीचे ठीक है माइनस 14 आएगा यूंकि 10 से 24 डिगरी घटेगा तो कहाँ आएगा माइनस 14 डिगरी चुकि एग घंटा में 2 डिगरी सेल्सियस तापमान घटा कम होता है इसलिए दोपाहर 12 बजे से आधी रात तक अर्थात मतलब कि 12 घंटा में तापमान में हुई कमी यानि एग घंटा में 2 डिगरी सेल्सियस तो 12 घंटा में 12 डिगरी सेल्सियस होगा यानि यतना डिगरी सेल सबसे नीचे सबसे पहले बात हैं सोन से 10 से 10 से उपर है तो पहले बादब में एक घंड़ा में एक गहणटा में 2 डिगरी शेलश्यास तो 10 डिगरी शेलश्यास घटेगा तो 5 गटा ये तो सिंपल है तो मतलब कि भागा से दोसे दसंवे तो 5 घंटा आ जयागा ना 10 डिए तक आने में लग समय ब्राबर हर टास में जो से भाग है यानँ 5 गंटा लएगा जीरो डिकरी तक आने मेंude बैंक भूद चैसे अिटार तक आन फॉने ओर ट fault तो यानि एक दे दो-तीन-चार-पांच तक आई गा यानि नीचे तो माइनिस तो हो गई ठीक है नीचे तो अब माइनिस आ डिगरी तो में कितना समय लगा यहाँ पे लगा पांच घंटा इतना आने में जिरो तक पांच घंटा और नीचे आने में कितना लएगा दो एक डिगरी में एक घंटा तो दो चार छे आठ यानि एक दो ये तो हो साम वोगा संधिया होगा ठिक है यह यानि सामय ता नाव बज़े करसी आरजित करते हैं और अपने पुराने अस्टाव की पेंसिलों को बेचने बेचते हुए 40 पैसे प्रती पेंसिल यानि एक पेंसिल पर हानी उठाता है तो पहला नमबर है कि किसी भी सिस्ट महीने में उसने 5 रुपे की हानी उठाया जदी इस अब इस अब्धी में उसने 45 पेंड बेचे 45 का हानी करके आपका यह पेंसिल बेचा होगा ठीक है तो इसके द्वारा हम पेंसिलों की संख्या निखा लेंगे नीचे देखते हैं इसको तो एक पेंड बेचने पर एक उल्पार लाब होता है चुक्कि तो पुराने पेंसिल पर 40 पैसे हानी उठाता है ठीक है ना चुकि एक पेंसिल बेचने पर एक उल्पार कर लाब हुआ और पुराने पेंसिल पर 40 पैसे कर लाब उठाता है एक पेंसिल तो इसलिए दुकंदार 45 पेंड बेचता है ठीक है दुकंदार 45 पेंड बेचता है तो 45 पेंड बेचने पर 45 पर लाब होगा इसलिए 45 पेंड पर लाब तो कि पिरेंगर ने लिए goode एतनफ इंसिng पर हानी graduate तो इसलिए 1560 कोई सब्सक्राइब इसको मदलें च इने 50 इन जी स mort आनी चैने लुवान च्वहाइं डाओ टो पिंसे पर तो इससीविए इसलिए रिचगाइब नीप एक पंसल इतना मतलब कि उसको हानी हुआ होगा तो एक पैंसल पर एक पैंसल के शॉन से एक सिनक पाटनी और चार से काट तो ाया सो पचीस पेंसिल बेची इसको काटना है कैसे 45 से एक सुना एक सुना फिर दस और पांच में भागत पचास में भागत देंगे तो 500 होगा 500 में आप चार से भागत देगा तो चरका चार चार दुनिया आठ 1248 तो हो गए ठीक हा 1248 बाकियत में दो एक जिरूबीस होगा तो ट्यार पच्च बीस 125 आ जाएगा और इसी का दूसरा है अगले माहिना में उसने ना तो लाव हुआ और ना ही हानी हुआ यादि इस माहिने में उसने 70 पेंसिल बेचे तो उससे उसने कितनी पेंसिलों पेंसिले बेची ना तो लाव हुआ ना हान तो यह जिसना का वह पेंसिल बेचा पर आग walking बेचा होगा उतना का यह पेंसिल बेचना पड़ेगा तो आगले माहा में 70 इसलिए इसलिए पेंद में हुए लाब और बरावर सत्तर गुना 1 और एक पर 1 पर गुक्त तो 70 में 70 रप्या लाव होगा तो चुंकि दुकंदार को नहीं टो लाव होता है और नहात्तरप्य कंदार को नहीं करेंगे ठीक है तो सत्तर सो यानि पाइसा और आपका यहां पर 44 है चालिस होग़े जिरो नहीं होगा ठीक है तो यहां पर एक सुना से एक सुना कड़ जाएागा यहां पर बचेगा आपको 10 मुझा सतर तो 700 और 700 में आप 4 से भागा देंगे तो प्रका चार एक बार में तो बाचे का 3 और 3-030 होगा तो चार सते एक अथा आइस वाकियात में 2 अदू अदू 1020 होगा तो 4520 याने 175 पंसिल होगा इतना बेचे गा तो फिर उसको ना तो लाव होगा और नहीं हानी होगा अठ्मा नमर एक इसको धुल मोलं काट लिए गया तो पहला राध का ने बीशन्ग पराप्त ख्यांग तो 2 से दिए मतलब 36 सेंग पराप्त होगा मतलब faites has mean तो यहां पर लिकर सुल्ब करेंगे तो परतेक से उतर पर प्लस्तीन अंग चुक्ट तो इसलिए राधिका ने 20 अंग परत किया मतलब की 36-20 16 अंग कर लिया तो इसी लिए राधिका दुआरा बनाये गए गलत प्रस्नों की संखिया तो एक में एक प्रस्न में दो अंग करता है यानि सुल्ब अंक करता मतलब की 28-16 ग्षेन प्रस्न प्रस्नों की संखिया ठीक है और इससे का अप दूसरा नंबर कोश्चन देखते हैं तो भी और इन कोश्चन होगा मुहन एक स zwr, कि और 7 भ्लूब सत्थी मतलब सत्य एक से इसलिए माइनिस में निगेटिव चला गया आप 26 नमर का गलत मनाया होगा तो एक अंग पे एक गलत पे दो ठीक है दो निगेटिव करता है यहां पर 26 इसका निगेटिव हो गया यानि दो से भागा देंगे तो तेरा दुनी 26 आपका हो जाएगा तेरा प्रस्नों की संग्य दाना दो जाओंतर हो उसने घलत बनाया होगा तो इसलिए दो अभरह जाणव की संख्या वर्법 झाल झाल